ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तो एश्टो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चार जून सनिवार के रासी फल्क के बारे में कीह दिन मेश रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट हैं अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नेने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आपका प्रियास आज आपको अच्छी कामया भी दिला सकता है यदि आप राजनीती में विश्वास रखते हैं तो इस समय प्रियास कर सकते हैं आपको सफलता प्राप्थ हो सकती है संतानपक्ष आज अनुकूल रहनी की संभावना बन रही है आज आपको अचानक धन प्राप्थी के भी अवसर प्राप्त हो सकते है इसमें आपका भग्य अच्छा साथ देगा साती साथ आज आपके प्रते कारे सरलता पूरुवक संपन होंगे किसी मनोहर इस्थल पर प्रवास हो सकता है पुराने मित्रों से मुलाकात होगी जो लाबदायक रहेगी घर की साज सजावट में नयापन लाएंगे वहन शुक भी आज आपको प्राप् आज आपकी अभी रूची विशेश रहेगी आपकी आज अनेको इक्छाएं पूरी हो सकती हैं जिससे आप प्रसन चित रहेंगे और बहुत समय से अटकी हुई कोई योजना पूर्ण हो जाएगी जिससे आपको अच्छा धनलाब भी होगा जिससे आपका मन बहुती प्रस आज आपको घर परिवार और संतानों के मामलों में आनंद और संतोस की भवना का अनुबब होगा इश्वर की आरादना जाप और अध्यत्मिक्ता आपको सांतिक अनुबब कराएंगे कार्य छेत्र में अपनी मेहनत से सफलता मिलेगी इसके फलसरूप आत्म विश्वास ब एम शंतान संबंदित सुब समाचार मिलेंगे विध्यारती मोज मस्ती करेंगे और पढ़ाई में जो मेहनत की है उसका फल सफलता के रूप में भी मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज का समय आपके लिए काफी उत अन्यता आप फाइनेंसियल समस्याओं के बीच खुद को गहरा पाएंगे कार्यभार की आज हदिकता रहेगी जिससे शाररिक तता मांसिक रूप से ठकान का अनुबब करेंगे मनोरंजन, सौंदर्य प्रशादन, आभूशन आदी के पीछे आज घर्च हो सकता है तनाव से बचने के लिए अपना कीमती वक्त बच्चों के साथ गुजारें, जल्दबाजी में फैसला ना लें ताकि जिंदगी में आगे आपको पच्चताना ना पड़ें, साती साथ अपना काम किसी और पर ना टालें और स्वेम अपना कार्य करने की आदर प्रालें, माता पिता का अवस्चे ध्यान रखें क्योंकि उनकी सेवा के बिना भग्य और सुक की प्राप्ती असंभव है, साती साथ किरोध पर नियंत्रन एम वानी पर आज आपको सेयम रखना पड़ेगा, ऐसा ना हो कि किसी का भला करने की आफत को गले आप लगा बेठें, आग, पानी और वाह आएगा, साती साथ कुछ परिस्तितियां आज ऐसी बन सकती हैं, जो तनाव बढ़ाएंगे, धर में कारों के पीछे धन खर्च हो सकता है, नए काम में रुकावट आ सकती हैं, समस्याओं को सुल जाने के लिए किसी की सला आप आवश चलें, दोस्तों से वाद विवाद करन आपने वली हैं, दोस्तों प्रेम संबंदों को मदुर बनाए रखने का प्रियास सफल हो सकता है, दांपत्य जीवन आज अच्छा हो सकता है, दांपत्य जीवन में तनाव उत्पन हो रहा है, वह्वि आज समाप्त हो सकता है, आपको लव पार्टनर के साथ रोमांस करने का भरपूर मुका मिलेगा और आपके रिष्टे में मजबूती आएगी अपने प्रेम प्रसंग के बारे में इधर उधर की बाते ना करें आपको अपने जीवन में प्यार और रोमांस का स्वागत करने के लिए तयार रहना चाहिए यदि आप किसी रिष्टे में पहले से हैं या किसी की तलास में हैं तो वह मिल सकता है तो आपको इस मामलों में खुसी मिल सकती हैं रोमांटिक आकर्शन की आज संभावना है मनोरंजन के लिए आज आप उनके साथ सिनेमा देखने जा सकते हैं और लंच वे डिनर भी आप साथ करेंगे दोनों के बीच कोई तोफो का भी आज आदान प्रदान होगा दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपका वेवसाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे भार की आज अधिकता रहेगी लेकिन अपने प्रियासों से कारों में आपको सफलता मिलेगी वेवसाई में धनलाब और नौकरी में तरक्की के योग रहेंगे अधिकारी आज आपके काम से प्रसन रहेंगे प्रॉपर्टी में निवेस करना लाबदायक रहेगा कारे छित्र में आज माहूल काफी अच्छा रहेगा और वेपार वेवसाई में आपको सफलता अच्छी प्राप्त होने की संभावना रहेगी आर्थिक लाब प्राप्ती के रास्ते खुल सकते हैं धनलाब, संचे, करने का भी प्रतन सफल हो सकता है साथ-साथ आज आपको अपने वेवसाई को लेकर कोई यात्राइ हो सकती है जिनका आपको शकारात्मक प्रणाम प्राप्त होगा जीन दोस्तो वेवसाईक द्रश्टी से आज की इस्तिती आपके लिए काफी अनुकूल रहने वाली है और इस समय कुछ अच्छा लाब आपको प्राप्त हो सकता है जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे विध्यार्तियों के लिए भी दिन आज का मिला जुला रहने वाला है दोस्तो बात कर ल खराब हो सकती है जिसके कारण पूरे दिन मन खराब रहेगा स्वैम का ध्यान रखें और खुद को किसी भी तरह मानसिक रूप से कमजूर ना पढ़ने दें तनाव को दूर करने के लिए अपनी जीवन सैली में थोड़ा बदलाव लाएं इसके लिए आप अपने खान पान पर ध्यान दें और अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिश निर्वत रहूने के बाद अपनी गजल से दोकर पॉँच लें अब इस पत्ते पर अपनी कामना रूपी ना पहुआ काला धागा इस पत्ते पर आप लपेड दें जा दोस्तो इसके बाद आप इस पत्ते को भगवान शनिदेव करस्मनन करते हुए बहते हुँ जल में प्रहायत कर दें और साथ इसाथ अपनी म पाई को अवश्य करें आपको अवश्य ही विशेस लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान शनिदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैस शनिदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक टरन ना भूलें धन्यवाद